हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Chennai Super King versus Kolkata Knight Riders के बीच जो IPL 2022 का पहला मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और हेड टू हेड कंपेरिजन करके जानेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में टीम बनाते समय क्रेडिट को लेकर तो प्रॉब्लम आई रही होगी, साथ में दोस्तों कंफ्यूजन हो रही है प्लेयर को सिलेक्ट करने में, क्योंकि दोनों टीम्स की तरफ से बड़े बड़े प्लेयर इस मुकाबले में नहीं खेलने वाले हैं, तो उनके ऊपर भी बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन के साथ साथ जानेंगे कौन से प्लेयर आप लोग के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एनालिसिस के ऊपर। उससे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों न्यूज़ के ऊपर। तो मोहन अली को पहले वीजा नहीं मिल रहा था आने का, लेकिन ये आ चुके हैं, लेकिन पहला मुकाबला Kkr के खिलाफ नहीं खेलेंगे, जो कि बड़ी न्यूज़ है। दीपक चाहर भी दोस्तों अवेलेबल नहीं है इंजरी के कारण, ये भी आप लोग जान लीजिए। और पैट कमिंस, एरन फिंच भी दोस्तों अवेलेबल नहीं रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर चार प्लेयर्स इस मुकाबले में नहीं खेलने वाले हैं, तो जिससे आपको टीम बनाने में थोड़ी सी आसानी होने वाली है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों ये मुकाबला कहाँ खेला जाएगा वेन्यू के ऊपर। तो वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में दोस्तों ये मुकाबला खेला जाएगा, जहां पर आपको जैसे कि पता है कि ग्राउंड ज़्यादा बड़ा नहीं है और बैट्समैन को दोस्तों बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट से पहले गिवअवे के बारे में। तो जो भी भाई टॉप के फाइव लोग कमेंट किए होंगे सभी गिवअवे के विनर बन चुके हैं। और सबसे पहले मैं सभी को बधाई देना चाहता हूं। और जो लोग पहली बार आए दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करके रखिएगा ताकि आए के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, टेलीग्राम पर जल्द से जल्द जाकर ऐड हो जाइए, फ्री में टीम आपको वहीं पर टॉस के बाद मिलेगी। अब उसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो बैटिंग फ्रेंडली पिच रहने वाली है। सबसे पहले बात कर लेते हैं छोटी बाउंड मतलब बाउंड्रीज है, क्यू मतलब क्यू का आउटफील्ड है, मतलब कि दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिलेगा और एक सौ सत्तर अस्सी रन भी यहाँ पर आसानी से चेज हो जाते हैं। तो टोटल दोस्तों अभी तक इस ग्राउंड पर 83 मुकाबले खेले गए हैं IPL के, जिसमें से जो टीम पहले बैटिंग की है 40 बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों तिरालीस मुकाबला जीती है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि ज़्यादा मतलब डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो आरसीबी ने यहाँ पर 235 रन का हाईएस्ट स्कोर बनाया हुआ है। एवरेज स्कोर 170 के प्लस ही देखने को मिलेगा। और लोएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर बुरी बात यह है कि Kkr का खुद का ही दोस्तों यहाँ पर लोएस्ट स्कोर है, जो कि दोस्तों इसी ग्राउंड पर Kkr खेलने वाली है। अब अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न के ऊपर। तो डेढ़ सौ के नीचे इक्कीस बार स्कोर बना है, एक सौ पचास और सत्तर के बीच में सत्रह बार और एक सौ सत्तर और नब्बे के बीच में तीस बार और नब्बे के प्लस दोस्तों बात करें तो पंद्रह बार स्कोर जा चुका है। तो यहाँ पर देख, देखने से यही लग रहा है कि दोस्तों आपको यहाँ पर दोनों टीम्स बहुत ही मजबूत है। तो यहाँ पर आपको एक सौ सत्तर अस्सी के टारगेट देखने को मिलेगा। अब उसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं पेस वर्सेस स्पिन लास्ट के दस मुकाबले में। तो दस मुकाबले रिसेंट का देखा जाए तो दोस्तों फास्ट बॉलर को मिला है इक्यावन विकेट और वहीं स्पिन बॉलर की बात करते इक्कीस विकेट मिला है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड रहने वाली है। साथ में दोस्तों फास्ट बॉलर पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि दोस्तों जो पिछला साल जो दस मुकाबले इसी ग्राउंड पर खेले गए हैं IPL के, उसमें से फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिली है। और ये सारा देख सकते हैं दोस्तों जो रिसेंट के दस मुकाबले में छह मुकाबला वही टीम जीती है जो टीम चेस की है। तो यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी दोस्तों पहले बॉलिंग करने का निर्णय लेगी और वैसे भी ड्यू फैक्टर कारण बाद में बॉलिंग करना मुश्किल हो जाती है। और यहाँ पर देख सकते हैं रिसेंट में दोस्तों चेन्नई सुपर किंग का इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड भी बहुत ही शानदार रहा है।
अब दोनों टीम्स का दोस्तों विन रिकॉर्ड्स की बात करें मुंबई में तो पिछले साल 2021 में दोस्तों पांच मुकाबला मुंबई इंडियंस वानखेड़े में खेली थी, जिसमें से दोस्तों पांच में से चार मुकाबला जीती थी और वो भी दोस्तों लगातार चारों मुकाबला जीती थी इसी ग्राउंड पर। और वहीं कोलकाता की बात करें तो दो मुकाबला केवल वानखेड़े में खेले थे, जिसमें से दोस्तों दोनों को दोनों हारे थे और एक मुकाबला दोस्तों इसी ग्राउंड पर चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ हारे थे। तो देखा जाए तो कोलकाता का हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड खराब रहा है और इस ग्राउंड पर भी दोस्तों चेन्नई के खिलाफ रिकॉर्ड खराब ही रहा है। तो देखने वाली बात यह रही दोस्तों कौन सा टीम यह मुकाबला जीतती है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की हेड टू हेड कंपेरिजन के ऊपर। तो सत्ताईस मुकाबला पूरे इतिहास के IPL में खेला गया है, जिसमें से चेन्नई सुपर किंग दोस्तों अट्ठारह बार जीती है और वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स केवल नौ बार। तो देखने से तो यही लग रहा लग रहा है कि दोस्तों चेन्नई सुपर किंग का पकड़ा बहुत ही ज़्यादा भारी है और दो, दोस्तों है भी, क्योंकि पिछला साल तीन मुकाबला खेला गया था, जिसमें से दोस्तों एक मुकाबला फाइनल का था, आप सभी को याद ही होगा। तीनों का तीनों मुकाबला पिछले साल का दोस्तों चेन्नई ही जीती थी, जिसमें से दोस्तों एक मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में ही दोस्तों अट्ठारह रन को से हराई थी दोस्तों चेन्नई सुपर किंग कोलकाता को। और दो हज़ार बीस की सीजन की बात करें तो एक मुकाबला चेन्नई और एक मुकाबला कोलकाता। तो रिसेंट में दोस्तों यही देखा जा रहा है कि दोस्तों चेन्नई का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार रहा रहा है और इस ग्राउंड पर भी दोस्तों चेन्नई सुपर किंग बहुत ही शानदार खेलती है। अब दोस्तों उसके बाद बात की जाए दोनों टीम्स की हेड टू हेड कंपैरिजन के ऊपर, तो दोस्तों आप सभी को जैसे पता है पिछले साल जो तीन मुकाबले खेले गए हैं दोनों टीम्स के, उस उन तीनों मुकाबले के दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड हम लोग स्टैट्स देखेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा, अगर पहली बार आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा और मैं आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस वीडियो को लाइक कर दिए दोस्तों, मेरे लिए इतना ही काफी है। सबसे पहले बैटिंग सेक्शन से बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़ का दोस्तों बहुत ही शानदार रिकॉर्ड रहता है कोलकाता के खिलाफ, चौंसठ रन, चालीस रन, बत्तीस रन बनाए थे लास्ट ईयर। मोइन अली का भी दोस्तों रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन फिलहाल तो मोइन अली का बहुत ही कम चांसेस है कि खेलेंगे, क्योंकि दोस्तों अगर ये आएंगे भी तो दोस्तों क्वारंटाइन किया जाएगा, फिर उनके बाद दोस्तों दूसरे मुकाबले में खेलते हुए आपको दिखेंगे चेन्नई का। रॉबिन उथप्पा एक मुकाबले में इकतीस रन, अंबाती रायडू एक ही मुकाबले खेले थे दस रन, एम एस धोनी सत्रह रन एक रन और रविंद्र जडेजा छह रन और बाईस रन। तो यहाँ पर मैं आपको यह बता दूं कि बहुत सारे प्लेयर्स दोस्तों दोनों टीम्स में बहुत ही ज़्यादा मतलब बदलाव हुए हैं। तो दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की तरफ से जैसे फैफ डुप्लेसिस अवेलेबल नहीं है और वहीं दोस्तों कोलकाता की तरफ से बहुत ज़्यादा चेंजेस हुआ है। तो जो जो प्लेयर दोस्तों खेल रहे हैं केवल मैंने उन्हीं का हेड टू हेड रिकॉर्ड्स लिखा है। वेंकटेश अय्यर का रिकॉर्ड अच्छा है चेन्नई के खिलाफ, तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। नीतीश राणा का भी दोस्तों रिकॉर्ड अच्छा है, नौ रन सैंतीस रन। सुनील नारायण का दोस्तों खराबी रिकॉर्ड है एंड रसल का भी रिकॉर्ड अच्छा है, केवल एक मुकाबले में चौवन रन बनाए थे पिछले साल चेन्नई के खिलाफ। और पैट कमिंस का भी रिकॉर्ड अच्छा है, जो कि कम ही चांस मतलब खेलेंगे नहीं दोस्तों इस मुकाबले में। और दोस्तों अब हम लोग लास्ट ईयर के दोनों टीम्स की बॉलिंग के हेड टू हेड स्टैट्स देखने से पहले बात कर लेते हैं बहुत ही शानदार एप्लीकेशन माई इलेवन सर्कल के बारे में। तो इस एप्लीकेशन की लिंक मैंने दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कीजिए। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग मतलब फर्स्ट प्राइज एक करोड़ रुपए जीत सकते हैं। और ये दोस्तों एक दिन नहीं, आप लोग एवरी डे दोस्तों यहाँ पर आप लोग फर्स्ट प्राइज एक करोड़ जीत सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा शानदार एप्लीकेशन है। और यहाँ पर आप लोग अगर हमारे लिंक से ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पर आपको welcome bonus पंद्रह सौ रुपये का देखने को मिलेगा। और ज्वाइन करते समय दोस्तों हमारा रेफर कोड Cricket 11 जरूर यूज़ करें, जिससे दोस्तों आपको मतलब पंद्रह बोनस तो साथ में दोस्तों देखने को मिलेगा ही, साथ में दोस्तों आपको यहाँ पर आपके पहले डिपॉजिट पर दोस्तों ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा कैश देखने को मिलेगा। मतलब कि दोस्तों एक हज़ार डिपॉजिट कीजिए तो दोस्तों बारह सौ रुपये आपको देखने को मिलेंगे। और उससे भी दोस्तों बड़ी बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर आप लोग चैंपियन के साथ खेल सकते हैं और अगर आप लोग डायरेक्ट चैंपियंस को यहाँ पर हराते हैं तो यहाँ पर आपको पांच गुना ज़्यादा प्राइस देखने को मिलेगा। मतलब कि दोस्तों यहाँ पर आपको इतने सारे ऑफर के साथ साथ भी दोस्तों प्राइस भी दोस्तों बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो बहुत ही शानदार एप्लीकेशन है, जल्द से जल्द दोस्तों जाकर डाउनलोड कीजिए। और दोस्तों इस गेम में वित्तीय जोखिम शामिल है, इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने रिस्क पर खेलें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात कर लेते हैं लास्ट ईयर की bowling stats head to head की। तो चेन्नई सुपर किंग दोस्तों यहाँ पर बात करें तो दीपक चहर का अच्छा रिकॉर्ड रहा है, लेकिन फिलहाल तो दीपक चहर इंजरी के कारण अवेलेबल नहीं रहेंगे। तीन मुकाबले में पांच विकेट लिए थे, रविंद्र जडेजा तीन विकेट, तीन मुकाबले में ब्रावो की बात करें एक मुकाबला खेले थे, एक विकेट लिए थे यार। वहीं कोलकाता की तरफ से बात करें तो सुनील नारायण का हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है। चेन्नई के खिलाफ तीन मुकाबले में दोस्तों छह विकेट लिए हैं, तो इस मुकाबले में भी सुनील नारायण ट्रंप प्लेयर रहेंगे, खास करके ग्रैंड लीग के लिए। वरुण चक्रवर्ती दो विकेट, एंड्रे रसल दो विकेट, वेंकटेश अय्यर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर एक विकेट लिए हैं। और वहीं दोस्तों पैट कमिंस की बात करें तो इनको एक ही विकेट नहीं मिला था, जो कि एक मुकाबला खेले थे। तो दोस्तों ये तो होगी हमारी पूरी head to head analysis last year की दोनों टीम्स की। अब बात कर लेते हैं दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अब बात कर लेते हैं दूसरे गिवे के बारे में। तो सिंपल सा सवाल है कि दोस्तों कौन सा बैट्समैन, कौन सा दोस्तों बॉलर और कौन सा ऑलराउंडर सबसे ज़्यादा पॉइंट्स देगा दोस्तों, तो आपको सिंपली कमेंट करना है। और जिन भी भाई लोगों का सही जवाब रहेगा उनको दोस्तों जो अगली वीडियो रहने वाली है उसमें मैं विनर भी अनाउंस करूंगा, फिर आपको प्राइज भी मिलेगा। प्लेइंग इलेवन की बात करें तो मोहन अली दोस्तों अवेलेबल नहीं रहेंगे, दीपक चहर भी अवेलेबल नहीं रहेंगे, तो मोहन अली की जगह पर रॉबिन उथप्पा को खिलाया जाएगा तीसरे नंबर पर, और दीपक चहर की जगह पर दोस्तों यहां पर देश पांडे, नहीं तो दोस्तों क्रिस जॉर्डन, दोनों में से कोई एक खेलेगा। बाकी जो प्लेइंग इलेवन यहां पर आप लोग देख सकते हैं, मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि प्लेइंग इलेवन के ऊपर हम लोग ने सेपरेट वीडियो बना चुके हैं। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहां पर रिसेंट सारे प्लेयर्स की परफॉर्मेंस के ऊपर चेन्नई सुपर किंग की। तो रिसेंट के जो पांच टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड देखेंगे और लास्ट ईयर का भी रिकॉर्ड देखेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ का रिसेंट रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, तो आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और खास करके दोस्तों ग्रैंड लीग में डी कॉनवे को आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि डी कॉनवे ओपनिंग करेंगे ऋतुराज गायकवाड़ के साथ, लेकिन फिर भी इनको बहुत ही कम लोगों ने लिया हुआ अपनी टीम में, पता नहीं क्यों। और वहीं रॉबिन उथप्पा की बात करें तो रिसेंट रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, दो रन, तिरसठ रन, इकतीस रन, नौ रन और फिफ्टी सेवन रन। तो यहाँ से दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़, डी कॉनवे आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और वहीं ग्रैंड लीग की बात करें तो रॉबिन उथप्पा आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए, अंबाती रायडू आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए, रविंद्र जडेजा ऑलराउंडर सेक्शन से हैं, तो ये दोस्तों आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और शिवम दुबे की बात करें तो इनका भी रिसेंट रिकॉर्ड अच्छा है, तो ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए। और एम एस धोनी खास करके ग्रैंड लीग के लिए। लेकिन मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि एम एस धोनी कभी भी अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं। और उधर से दोस्तों सैम बिलिंग्स को मौका दिया जाएगा, तो दोस्तों सैम बिलिंग्स और एम एस धोनी का लगभग बैटिंग ऑर्डर सेम ही है, तो आप चाहें तो ग्रैंड लीग की टीम्स में एम एस धोनी को भी ले सकते हैं और छोटी मोटी ग्रैंड लीग की भी टीम में। और वहीं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो रिसेंट में पांच मुकाबले में ब्रावो बहुत ही शानदार फॉर्म में है, नौ विकेट लिए हैं। एडम मिल की दोस्तों बात करें पांच विकेट, देश पांडे की बात करें दोस्तों नौ विकेट, ठिकसेना की बात करें पांच विकेट और रविंद्र जडेजा पांच विकेट। तो इधर से दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि रविंद्र रविंद्र जडेजा तो आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट तो रहेंगे ही, साथ में दोस्तों ब्रावो आप लोग बॉलिंग सेक्शन से ले सकते हैं और एडम मिल आप दोस्तों यहाँ से ले सकते हैं। और वहीं दोस्तों यहाँ पर रिसेंट में देखा तो देश पांडे का रिकॉर्ड बहुत ही शानदार चल रहा है, तो देश पांडे और अगर थिक्सिना खेलते हैं तो ये दोनों को आप लोग के लिए ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर जो प्लेयर्स बेंच पर बैठे हुए हैं क्रिस जॉर्डन और दोस्तों यहाँ पर हंगर गेकर, ये इनका भी रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है जो कि दोस्तों बहुत ही शानदार स्पिन बॉलर है, तो इनका भी आप लोग देख सकते हैं। और क्रिस जॉर्डन अगर खेलते हैं तो ये भी रिसेंट में शानदार परफॉर्मेंस किए हैं। तो यहाँ पर सारा मतलब प्लेयर्स का रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है जो, और मैंने बता दिया दोस्तों कौन से को आपको स्मॉल लीग में लेना है और कौन से प्लेयर को ग्रैंड लीग में। लास्ट ईयर के रिकॉर्ड की बात करें तो आप सभी को पता है कि ऋतुराज गायकवाड़ पिछले साल दोस्तों ऑरेंज कैप होल्डर थे, सबसे ज़्यादा स्कोर किए थे IPL सीजन में और दो छः सौ मतलब पैंतीस रन बनाए थे चेन्नई के ओपनिंग मतलब चेन्नई की तरफ से ओपनिंग भी करते हैं। तो ये आप लोग के लिए इस मुकाबले में बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और सबसे अच्छी बात की कोलकाता के खिलाफ इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। मोहन अली दोस्तों तीन सौ मतलब फिफ्टी सेवन रन, अंबाती रायडू दो सौ फिफ्टी सेवन रन और जडेजा दोस्तों दो सौ यहाँ पर सत्ताईस रन। और बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो बराबर सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे। दीपक चहर अवेलेबल नहीं है, ये भी चौदह विकेट लिए थे, रविंद्र जडेजा तेरह विकेट और मोहन अली छह विकेट। तो ये तो होगी दोस्तों चेन्नई के सारे प्लेयर्स के पूरे स्टैट्स के ऊपर। कोलकाता की तरफ से अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि एरन फिंच अवेलेबल नहीं है, तो उनकी जगह पर अजिंक्य रहाणे को फिलहाल तो ओपनिंग कराया जाएगा वेंकटेश अय्यर के साथ। फिर Shreyas Iyer, Nitish Rana, Sam Billings और Andre Russell, Sunil Narine, Tim Southee, Shivam Mavi और वरुण चक्रवर्ती और उमेश यादव। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत चांसेस है कि दोस्तों यहाँ पर मतलब आपको जैसे कि पता है कि पैट कमिंस नहीं है तो उनकी जगह पर टीम सऊदी तो खेलेंगे ही, लेकिन थोड़ा बहुत चांसेस है कि दोस्तों मोहम्मद नबी को मौका दिया जा सकता है। वो टीम मतलब वो न्यूज़ मैं आपको फिलहाल तो अभी नहीं बता सकता हूँ, न्यूज़ निकल कर नहीं आएगी, वो मैं आपको टेलीग्राम पर ही बताऊंगा। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के रिसेंट की मैचेस के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि रिसेंट में अजिंक्य रहाणे का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा चल रहा है, तो ये आप लोग के लिए खास करके ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन के लिए मस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि दोस्तों अजिंक्य रहाणे को बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर करके रखे हैं। इनसे ज़्यादा तो दोस्तों एरन फिंच को लेकर चले हैं जो कि दोस्तों खेलेंगे नहीं। तो अजिंक्य रहाणे आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे। वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा और यहाँ से श्रेयस अय्यर, ये तीनों दोस्तों टॉप ऑर्डर के कोलकाता के प्लेयर्स आप लोग के लिए ट्रंप प्लेयर रहेंगे। इन तीनों को तो आपको स्मॉल लीग में लेकर चलना है। सैम बिलिंग्स को आप ले सकते हैं धोनी की जगह पर, चाहे धोनी को भी ले सकते हैं, दोनों का बैटिंग ऑर्डर लगभग सेम ही है। रसल और सुनील नारायण आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत क्रेडिट मेंटेन करने में भी प्रॉब्लम आ रही होगी तो और यहाँ पर कंफ्यूजन तो हो ही रही होगी, तो वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। फिलहाल तो दोस्तों कोलकाता की तरफ से बैटिंग सेक्शन से बात करें तो वेंकटेश अय्यर जो कि ऑलराउंडर हैं, ये आप लोग के लिए ट्रंप प्लेयर रहेंगे स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए। नीतीश राणा स्मॉल लीग के लिए, श्रेयस अय्यर स्मॉल लीग के लिए और Sunil Narine Russell small league के लिए। और वहीं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो टीम सऊदी आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, रिसेंट में दस विकेट ले चुके हैं। वरुण चक्रवर्ती का रिसेंट परफॉर्मेंस खराब है और इस ग्राउंड पर भी दोस्तों फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है, तो वरुण चक्रवर्ती को आप स्मॉल लीग में ड्रॉप कर सकते हैं। शिवम भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट रहेंगे। सुनील नारायण खास करके ग्रैंड लीग के लिए क्योंकि इनका चेन्नई के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा है। एंड्रे रसल को आप स्मॉल लीग में ले सकते हैं। उमेश यादव को ग्रैंड लीग में पैट कमिंस तो अवेलेबल नहीं रहेंगे। और वहीं दोस्तों इनके सारे लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स की बात करें तो दोस्तों आप सभी को पता है कि कोल, कोलकाता की तरफ से बहुत सारे प्लेयर्स अभी मतलब खेल नहीं रहे, मतलब खेलने का नहीं, मतलब इनकी तरफ से अब नहीं खेल रहे हैं, अब दूसरे टीम की तरफ से खेल रहे हैं। तो लास्ट ईयर की बात करें तो नीतीश राणा सबसे ज़्यादा स्कोर किए थे जो कि फिलहाल खेल रहे हैं कोलकाता की तरफ से, फिर वेंकटेश अय्यर, रसल और यहाँ से सुनील नारायण। और बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे।
लेकिन इस ग्राउंड पर दोस्तों स्पिन बॉलर को ज़्यादा मदद नहीं मिलती है, तो वरुण चक्रवर्ती थोड़ा सा कम ही चांसेस रहेंगे। फिर भी आप वरुण चक्रवर्ती को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। सुनील नारायण सोलह विकेट, शिवम बारह और रसल की बात करें ग्यारह विकेट। और ये दोस्तों रहेंगे की प्लेयर्स। तो की प्लेयर्स में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं चेन्नई की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़, डी कॉनवे, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा, ब्रावो और कोलकाता की तरफ से दोस्तों की प्लेयर रहेंगे श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, रसल और सुनील नारायण और टीम सऊदी। तो ये तो होगी दोस्तों हमारे पूरी इन डेप्थ एनालिसिस दोनों टीम्स के हेड टू हेड स्टैट से लेकर सारा रिसेंट रिकॉर्ड्स के ऊपर। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग की बेस्ट टीम देखेंगे, उसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम्स देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले बस मैं यही बोलना चाहूँगा, अगर आप लोग को हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस अच्छी लगी हो तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों शेयर भी जरूर करके रखिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। सबसे पहले बात करें स्मॉल लीग में, तो यहाँ पर हमारे पास दो बेस्ट ऑप्शन है, M S Dhoni, Sam Billings wicket keeper में, और एस जैक्सन का भी थोड़ा बहुत चांसेस है, लेकिन बहुत ही कम चांसेस है, नहीं खेलेंगे फिलहाल। तो दोस्तों मैं एम एस धोनी को लेकर जाना चाहता हूँ, लेकिन दोस्तों सैम बिलिंग्स को थोड़ा बहुत चांसेस है कि बैटिंग पहले मिलेगा, क्योंकि हेड टू हेड में रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो दोस्तों चेन्नई का बहुत ही शानदार रिकॉर्ड रहा है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों चेन्नई का बड़े बड़े प्लेयर्स भी खेल नहीं रहे हैं, मोहन अली जैसा नहीं खेल रहे हैं, दीपक चाहर भी नहीं खेल रहे हैं, तो कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी। तो फिलहाल मैं सैम बिलिंग्स के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने सबसे पहले श्रेयस अय्यर को लिया, जो कि कप्तान है कोलकाता की तरफ से, पहले दोस्तों दिल्ली की तरफ से खेलते थे। और और दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ को मैं ले रहा हूँ, जो कि लास्ट ईयर छह सौ से दोस्तों ज़्यादा प्लस मतलब छह सौ से ज़्यादा स्कोर किए थे और ऑरेंज कैप होल्डर थे IPL सीजन में। तो यहाँ पर दोनों टॉप ऑर्डर के मैंने बैट्समैन को लिया। और सबसे पहले उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं लूंगा मैं सबसे पहले नीचे से डी कॉनवे को, क्योंकि ओपनिंग करेंगे और इनका रिसेंट रिकॉर्ड अच्छा है और इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, तो मैं इनको अपनी स्मॉल लीग टीम में की प्लेयर के रूप में ले रहा हूं। और बचे दोस्तों मेरे एक प्लेयर, एक प्लेयर में आप चाहें तो यहाँ पर रॉबिन उथप्पा को ले सकते हैं, नीतीश राणा नहीं तो अंबाती रायडू, लेकिन फिलहाल मैं अंबाती रायडू के साथ जाऊंगा। तो ये रहेंगे दोस्तों मेरे चार यहाँ पर बैट्समैन, और यहाँ पर आप चाहें तो नीतीश राणा को ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों नीतीश राणा का हेड टू हेड में चेन्नई के खिलाफ कुछ अच्छा रिकॉर्ड रहा नहीं है और अंबाती रायडू दोस्तों मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि मोहन अली टॉप ऑर्डर में खेल नहीं रहे हैं, तो जाहिर सी बात है अंबाती रायडू के ऊपर थोड़ा ज़्यादा दारोमदार रहेगा, तो ये आपको अच्छे खेलते हुए दिखेंगे और बैटिंग फ्रेंडली दोस्तों पिच रहने वाली है, तो यहाँ पर अंबाती रायडू अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चार बैट्समैन में से तीन बैट्समैन सीएसके की तरफ से ले रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो सबसे पहले मैंने रसल को लिया है, मोइन अली दोस्तों अवेलेबल नहीं रहेंगे, तो इनको लेने का मतलब बड़ा रीजन ये मतलब नहीं लेने का बड़ा रीजन ये है कि दोस्तों ये अवेलेबल नहीं रहेंगे, और अगर ये बाई चांस खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, लेकिन बहुत ही कम चांसेस है कि दोस्तों नहीं खेलेंगे। अगर ये आएंगे भी तो दोस्तों तीन दिन का कर, मतलब कंपलसरी क्वारंटाइन रहेंगे, उसके बाद ही खेलेंगे, तो दूसरे जो सीएसके का मुकाबला रहेगा उसमें आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो यहाँ पर मैं रविंद्र जडेजा को ले रहा हूँ। तो फिलहाल मैं दो ऑलराउंडर को ले रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने ब्रावो को लिया है, और सॉरी दोस्तों यहाँ पर मैं वेंकटेश अय्यर को भी ले रहा हूँ, जो कि दोस्तों ओपनिंग करेंगे, तो तीन ऑलराउंडर को मैंने लिया है। बॉलिंग सेक्शन से डीजे ब्रावो को मैं ले रहा हूँ, टीम सऊदी को, और नीचे से बात करें तो एडम मिले को लिया। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी small league team combination. Pat Cummins भी अवेलेबल नहीं रहेंगे, दीपक चार भी अवेलेबल नहीं है, तो इनको भी आप लोग लेकर नहीं चलना है, जो कि मैं आपको सबसे पहले बता ही दिया था। कैप्टन में बना रहा हूँ श्रेयस अय्यर को, वाइस कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़ को। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्मॉल लीग टीम की मतलब प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग टीम के ऊपर।
तो दोस्तों ये रहने वाली हमारी स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू जिसके ऊपर अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो कैप्टन मैंने बनाया श्रेयस अय्यर को और ऋतुराज गायकवाड़ को यहाँ से मैं वाइस कैप्टन रख रहा हूँ। और यहाँ पर मैं चार बैट्समैन को लिया हूँ, जिसमें से तीन मेरे बैट्समैन रहेंगे चेन्नई की तरफ से। और आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं कोलकाता की तरफ से बैट्समैन को मैंने नहीं लिया, यहाँ पर मैं वेंकटेश अय्यर को लिया हूँ जो कि ओपनिंग करेंगे और बॉलिंग भी करेंगे। श्रेयस अय्यर मैंने एक बैट्समैन और लिया है जिनको मैंने कैप्टन बनाया। सैम बिलिंग्स भी दोस्तों मिडल ऑर्डर का बैट्समैन है तो इनको मैंने लिया है। तो एक तरह से देखा जाए तो विकेट कीपर और ऑलराउंडर मिलाकर मैंने टॉप के तीन मैंने बैट्समैन को भी ले रखा है और इधर से मैंने टॉप के तीन बैट्समैन को लिया। और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मैंने ऑलराउंडर्स मिलाकर तीन बॉलर कोलकाता की तरफ से मैंने लिया और तीन बॉलर दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया है चेन्नई की तरफ से। और मैंने फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस किया है क्योंकि इस ग्राउंड पर जैसा मैंने आपको रिकॉर्ड्स की बेसिस पर बताया कि फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है। अब उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं माई इलेवन सर्कल के टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे माई इलेवन सर्कल की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो विकेट कीपर सेक्शन से यहाँ से मैंने लिया दोस्तों सैम बिलिंग्स को और अंबाती रायडू को। इन दोनों को यहाँ पर मैंने इसलिए लिया है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर यह बता दूं कि इस एप्लीकेशन की खासियत यह है, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी दोस्तों क्रेडिट मेंटेन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कोई भी मुकाबले में, भले ही दोस्तों कितना हाई क्रेडिट रहे। तो यहाँ पर मैं अंबाती रायडू को भी ले रहा हूँ और सैम बिलिंग्स को ले रहा हूँ। और फिलहाल तो दोस्तों मोहन अली और कुछ बड़े बड़े प्लेयर्स इस मुकाबले में नहीं खेल रहे हैं तो ज़्यादा क्रेडिट मेंटेन करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जब भी मौका मतलब क्रेडिट मेंटेन करने में प्रॉब्लम आएगी तो ये एप्लीकेशन आप लोग के लिए बेस्ट रहेगी। फिलहाल तो मैं दो विकेट कीपर को ले रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से बात कर रहा हूँ, मैंने श्रेयस अय्यर को लिया, ऋतुराज गायकवाड़, डी कॉनवे को मैं ले रहा हूँ। तो डी कॉनवे की जगह पर आप चाहें तो यहाँ पर आ, मतलब रॉबिन उथप्पा को भी ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों अजिंक्य रहाणे को भी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से। तो ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रविंद्र जडेजा को लिया, वेंकटेश अय्यर को, एंड्रू रसल और यहाँ पर मैं डीजे ब्रावो को लिया हूँ दोस्तों, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग के चांसेस है कि दोस्तों आप यहाँ पर नीतीश राणा को भी ले सकते हैं। और इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि दोस्तों यहाँ पर आप मिनिमम एक बैट्समैन के साथ भी टीम बना सकते हैं और दोस्तों मिनिमम आप लोग यहाँ पर एक मतलब बॉलर्स के साथ भी एक बॉलर के साथ भी टीम बना सकते हैं। तो कोई भी ज़्यादा यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी टीम बनाते समय। तो यहाँ पर मैं केवल दो बॉलर के साथ टीम बनाया और टीम सऊदी को मैंने लिया है और एडम मिल को मैंने लिया क्योंकि मैंने यहाँ पर चार मैंने ऑलराउंडर्स मिलाकर मैंने बॉलर ले लिया ले लिया जो कि दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग सब करेंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। तो माई इलेवन सर्कल की टीम में मैंने यहाँ पर कैप्टन बनाया श्रेयस अय्यर को और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं रविंद्र जडेजा को बना रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली है मेरी माई इलेवन सर्कल की टीम कॉम्बिनेशन और ये दोस्तों मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी। चार मैंने ऑलराउंडर लिया, दो बॉलर, तीन यहाँ से मैंने बैट्समैन लिया है और दोस्तों यहाँ पर मैं दो विकेट कीपर को लिया हूँ। कैप्टन मेरे रहेंगे श्रेयस अय्यर और रविंद्र जडेजा मेरे रहेंगे दोस्तों यहाँ से वाइस कैप्टन। तो दोस्तों ये केवल आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए ही टीम रहेगी, ग्रैंड लीग के लिए आपको मैं स्पेशल टेलीग्राम पर ही दूंगा और टेलीग्राम पर अब आपका जुड़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों अब हम लोग डायरेक्ट बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो ग्रैंड लीग की टीम यहाँ पर डिस्कस करने से पहले यहाँ पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। जैसा कि आपको पता है दोस्तों ये पहला मुकाबला है IPL मतलब बाईस का। और IPL 2022 में दोस्तों आपको जैसे कि पता है कि आपको जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर्स होंगे उनको पता होगा कि मैं एक मतलब मैच के ऊपर दो वीडियो अपलोड करता हूं। जो आप लोग अभी वीडियो देख रहे हैं एनालिसिस वाली वीडियो है, और छः मतलब मैच से दस बारह घंटे पहले मैं अपलोड करता हूँ स्पेशल छः या सात ग्रैंड लीग वाली टीम कॉम्बिनेशन। तो नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करके रखिए ताकि उस वाली वीडियो को भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और उस वीडियो में भी आप लोग सबसे पहले मतलब शेयर और लाइक कमेंट करने पाएँ। यहाँ पर मैंने ग्रैंड लीग की टीम में रविंद्र जडेजा को कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने वेंकटेश अय्यर को बनाया है और डीजे ब्रावो को मैंने लिया है। यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से टेस पांडे को मैंने लिया और वरुण चक्रवर्ती को मैंने लिया है। तो दोनों टीम्स की तरफ से मैं ऑलराउंडर मिलाकर तीन तीन मैंने बॉलर को लिया है और एक बॉलर मैंने स्पिन बॉलर को लिया है। यहाँ पर मैंने लिया स्पिन बॉलर वरुण चक्रवर्ती को और इधर से स्पिन बॉलर रविंद्र जडेजा को मैं कैप्टन बनाया क्योंकि रिसेंट में रविंद्र जडेजा अच्छे फॉर्म में है। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर मैंने नीतीश राणा को लिया है, श्रेयस अय्यर को मैं ले रहा हूँ और यहाँ पर डी कॉनवे और ऋतुराज गायकवाड़ और एम एस धोनी को मैंने लिया विकेट कीपर में। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी फिलहाल डेमो टीम ग्रैंड लीग की। और स्पेशल जैसा कि आपको पता है कि ग्रैंड लीग वाली मैं वीडियो अपलोड करता हूँ जिसमें आपको छह सात ग्रैंड लीग की टीम मिलती है, तो उस वीडियो के नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर, कर मतलब नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिया, सब्सक्राइब करके चैनल को, ताकि उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पहली बार आए तो दोस्तों टेलीग्राम पर जुड़ के सब्सक्राइब कर जरूर जाएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।